Hello everyone, welcome back to my new study vlog. कैसे हो आप सभी? आई होप कि सब बहुत अच्छे हो, अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे। तो गाइज़ आज मैं छः बजे उठी हूँ। उठने के बाद मैंने अपना रूटीन वर्क किया। उसके बाद मुझे पानी भर के लाना था, तो मेरे से ऊपर वाले फ्लोर पे हमारी बिल्डिंग का वाटर कूलर लगा हुआ है, जहाँ से मैं पानी भर के लेके आई हूँ। उसके बाद मैंने अपने रूम की साफ़ सफाई की एंड अपनी स्टडी टेबल साफ़ की। एज़ यूजुअल मैं डेली पढ़ने से पहले अपनी स्टडी टेबल को साफ़ कर लेती हूँ। उसके बाद मैंने ब्रेकफास्ट में आज नमकीन वर्मीसेली बनाई है एंड आप सब इसे क्या बोलते हो कमेंट में बताना। और इसके साथ में मैंने बनाई है चाय। तो मुझे मेरे मॉर्निंग रूटीन के सब काम और ब्रेकफास्ट करने में आठ बज गए। उसके बाद अब मैं अपनी स्टडी का फर्स्ट टास्क करूँगी एंड एज यूजुअल मैं सबसे पहले अपनी डेली वाली करंट अफेयर्स की क्लास ख़त्म करती हूँ, जिससे कि मेरे करंट अफेयर्स डेली कवर होते रहें एंड मुझे ज़्यादा बर्डन ना हो। ये आप सबको पता ही होगा, मैंने कई बार बताया है कि मैं daily current affairs affairs cloud की यूट्यूब वीडियो से करती हूँ। तो करंट अफेयर फिनिश होने के बाद अब मैं अपना प्री लेवल का मॉक दूंगी और ये मॉक मैं Smartkeeda पे दे रही हूँ। प्री लेवल का मॉक भी मेरे डेली रेगुलर रूटीन का पार्ट होता है, जिसको मैं मिस नहीं करती, क्योंकि अगर ये एक दिन भी मिस होगा तो ये हमारी स्पीड पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालता है। इसलिए मैं स्पीड को मेंटेन रखने के लिए ट्राई करती हूँ कि डेली प्री लेवल का मॉक दूँ। एंड गाइस Smartkeeda पे अभी new exam pattern based mock add हुए हैं, तो आज मैं ये अटेम्प्ट करूँगी। एंड अगर आप सभी Smartkeeda पे मॉक देना चाहते हो तो अभी इनका ऑल एग्ज़ाम वन प्लान चल रहा है, जो बैंकिंग, एसएससी, रेलवे सभी एग्ज़ाम के लिए है। इसमें आपको प्री प्लस मेंस दोनों के लिए mock test, sectional test, topic test and mock drill सब कुछ मिलेगा। एंड इनका कंटेंट भी काफ़ी एग्ज़ाम रेलेवेंट होता है। इसका प्राइस अभी टू थाउजेंड रुपीज़ है, बट अगर आप कोड यूज़ करते हो फेस्ट ट्वेंटी थ्री तो ये आपको एटीन हंड्रेड में मिल जाएगा। इसका परचेज लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ से आप इसे बाय कर सकते हो। मॉक मेरा कंप्लीट हो गया है, तो अभी टाइम है मेरी प्री लेवल की क्वांट प्रैक्टिस का। तो आज मैं प्रैक्टिस इस बुक से करूँगी। ये ओसवाल बुक्स हैं। आप लोग बुक्स को लेके बहुत कमेंट्स कर रहे थे कि प्रैक्टिस के लिए बुक बताओ, तो मैंने रिसर्च की तो मुझे ओसवाल बुक्स की काफ़ी रिकमेंडेशंस मिली, तो मैंने सोचा मैं आप लोगों को बताऊं इसके बारे में। तो ये ओसवाल बुक्स की क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बुक है। इसमें स्टार्टिंग में सभी चैप्टर्स के important formulas and tricks given है। उसके बाद चैप्टर स्टार्ट होने से पहले फ्लो चार्ट दिया हुआ है, जिसकी हेल्प से हम उस चैप्टर के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स बहुत ईजिली समझ सकते हैं। चैप्टर के स्टार्टिंग में चैप्टर से related important facts and solve example दिए हुए हैं, जिनकी हेल्प से आप चैप्टर को बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हो। उसके बाद प्रैक्टिस के लिए थ्री लेवल्स दिए हुए हैं।
बिगिनर, इंटरमीडिएट एंड एक्सपर्ट। इस बुक की सबसे अच्छी बात मुझे यही लगी कि इसमें हम लेवल वाइज प्रैक्टिस कर सकते हैं एंड सभी क्वेश्चंस के आपको डिटेल सॉल्यूशन भी गिवन है। अगर आप किसी क्वेश्चन में अटक रहे हो तो आप उसकी डिटेल एक्सप्लेनेशन से हेल्प ले सकते हो। तो अगर आप भी प्रैक्टिस के लिए कोई अच्छा बुक सोर्स देख रहे हो तो आप ये बुक्स ले सकते हो। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगी। मेरे पास जो दूसरी बुक है वो इंग्लिश की है। इंग्लिश में बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है, तो इस बुक में आपको chapter wise and topic wise complete syllabus मिलेगा। इसमें भी आपको हर चैप्टर के माइंड मैप्स मिलेंगे, जिसमें हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट एंड रूल्स को बहुत अच्छे से फ्लो चार्ट की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया गया है, जिसकी हेल्प से चीज़ें अंडरस्टैंड करना बहुत ईजी हो जाता है। एंड फ्लो चार्ट से जब करते हो तो इंटरेस्ट भी डेवलप होता है। जब आप इसमें चैप्टर्स कवर करोगे तो इसमें सभी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स एंड रूल को कवर किया गया है एंड उसके बाद प्रैक्टिस एक्सरसाइज भी गिवन है। तो गाइस, प्रैक्टिस के लिए ये बुक्स बहुत अच्छी हैं, तो आपको इनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इनको परचेज कर सकते हो। तो आज मैंने इन्हीं बुक से अर्थमेटिक और इंग्लिश की प्रैक्टिस की है, जिसमें मुझे अराउंड टू आवर लग गए। तो अभी बारह बज चुके हैं एंड टाइम हो गया है मेरे लंच प्रिपेयर करने का। तो आज मैं दाल बनाऊंगी, काम थोड़ा जल्दी हो जाए इसलिए मैंने दस मिनट पहले ही दाल को उबलने के लिए रख दिया था। अभी छोंक के लिए मैं प्याज और मिर्ची वगैरह कट कर रही हूँ। एंड गाइस, अभी मैंने स्ट्रेटजी पे जिसमें अर्थमेटिक, डीआई, बैंकिंग अवेयरनेस इन सब पे वीडियोस बनाई है, तो आप सब अभी भी पूछते हो इन सबको लेके, तो अगर आपको अभी भी कोई डाउट है तो एक बार इन वीडियोस को ज़रूर चेक कर लेना, आपको चैनल पे सब कुछ मिल जाएगा। तो खाना बन चुका है, मैं आपको मेरी थाली भी दिखा देती हूँ ताकि जो भी मैंने बनाया है वो आपको दिखा पाऊँ। तो आज लंच में मैंने बनाई है दाल, बेसन की रोटी एंड दही। बस ये सिंपल सा लंच है।
लंच करने के बाद जो टाइम था वो भी मुझे यूज़ करना था, तो मैंने इस टाइम में अपना टॉवेल धोया। इसे मैंने जब लंच बनाना शुरू किया था उस टाइम भिगो के छोड़ दिया था ताकि बाद में धोऊं तो इजीली ये धुल जाए। अब इसको मैं धो दूंगी। कपड़े मैं थोड़े थोड़े करके धो लेती हूँ ताकि ज़्यादा इकट्ठे ना हो, वरना फिर वही सेम सिलेबस वाली बात हो जाती है, जितना ज़्यादा होगा उतना ही कंप्लीट करना मुश्किल हो जाएगा। सो, अभी थोड़ी देर रेस्ट करने के बाद मैंने फिर से पढ़ना शुरू कर दिया है और टाइम हो रहा है तीन बजे। तो अभी मैं मेंस के लिए प्रैक्टिस करूँगी क्योंकि सुबह तक प्री का कर लिया था, अब मेंस को टाइम देना है। तो अभी मैं मेंस लेवल पज़ल प्रैक्टिस करूँगी। इसके लिए मुझे अंकुश लांबा सर की ये क्लास मिली जो टोटली पज़ल पे है, तो एक घंटा मैं इसी से प्रैक्टिस करूँगी। मेंस लेवल की प्रैक्टिस का आप सब पूछते हो तो यूट्यूब पे आप सर्च कर लिया करो, जिस भी टॉपिक की आपको प्रैक्टिस करनी हो उससे रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, उसके बाद अपने अकॉर्डिंग प्रैक्टिस कर लिया करो। क्लास ख़त्म करने के बाद अभी मैं इस मॉक को सोल्व कर रही हूँ। ये टेक्स्ट बुक पे आरआरबी पीओ मेंस का मॉक है जो मैंने कल दिया था। आज इसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करूँगी, जो क्वेश्चन मेरे रह गए थे तो उनको मैं अभी सोल्व कर लूँगी। इससे मेरे English, reasoning, quant and even computer सभी सब्जेक्ट्स के क्वेश्चन प्रैक्टिस हो जाएंगे। तो मेंस की प्रैक्टिस के लिए मॉक टेस्ट बेस्ट सोर्स है, जहां आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस मिलते हैं, टोटली एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस मिलते हैं। तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। If you like it then don't forget to like, share, subscribe to my channel. I will see you in the next video. Till then study hard, take care, bye bye.